स्टांडरेट, मैट्स, स्क्वेर औन स्क्वेर रूट, what could be possible one digit of the square root of each of the following number? देखो कि ऐसा बताई हुआ है कि ये number आपको दिया है, तो square है किसी का, शायद है, शायद नहीं है, लेकिन अगर है, तो जिसका square है उसका unit digit क्या होगा? तो ये पीछे one दिया है, तो find करो, किसका square में पीछे one आता है? तो one का square करो तो one आता है, और nine का square करो तो 81, यहाँ पे possible है one and nine, फिर किसमें six आता है? तो four का square करो, तो sixteen में six आता है, और six का square करो तो 36 में six आता है, फिर one तो वो तो वही है, फिर यहाँ पे five, तो five का अकिला five म नहीं आता, सेकंड नमबर, विदाओ दूइंग एल्लिक एल्कुरेशन, आप मिस आप शॉली बता दो कि कौन स्क्वेर नहीं है, तो हमको बताना है कि जिन किन का स्क्वेर हम करेंगे, लाइक वन का स्क्वेर तक पीछे बन, तो यह शायद हो सकता है, शॉली नहीं बुल सकते लेकिन शायद हो सकता है, तो परफेकली तो नहीं है, तो परफेक्ट स्क्वेर नहीं है, ऐसा तो नहीं बुल सकते, तो यह 4 नहीं आएगा, यह 8, तो किसी का भी स्क्वेर करेंगे तो 8 नहीं आएगा पीछे, तो यह तो शॉर नहीं है, 7, तो किसी का भी स्क्वेर करेंगे तो 7 नहीं आएगा तो यह भी perfect square नहीं है और यह 3 तो किसी को आप भी square करेगो तो 3 नहीं आएगा तो यह भी perfect square नहीं है तो repeated subtraction की method में एक बता देता हूँ है लाइक आपको 100 दिया हूँ है 100 तो क्या करो odd number से उसका subtraction करो तो 100-1 किया तो answer क्या आया 99 तो 99 आपका answer आया उसको 1 के बाद में odd क्या आएगा 3 तो क्या आएगा answer 96 अभी 96 इसके बाद क्या आएगा 5 तो यह आएगा 91 अब 91 के बाद में क्या आएगा 7 तो 91-7 कितना होगा 84 84-7 क्या आएगा 9 तो 84-9 कितना होगा 75 फिर 75 के बाद में क्या आएगा 11 आएगा 75 बाद में 11 तो क्या आएगा इसका answer 66 66 के बाद में क्या आएगा 13 66 के बाद में क्या आएगा 13 तो इसका answer हो जाएगा 53 53 के बाद में क्या होगा 15 तो यह answer क्या हो जाएगा आपका 53 के बाद में 15 तो इसका answer क्या हो जाएगा कितना आएगा? 38 अब 38 माइनस अब किजी इसक वाद क्या होगा? 17 17 मीज कितना होगा? आंसर कितना आएगा इसका? 21 अब जेखो याप यहाँ वह दोड़ी गलती होगे 75 माइनस 11 आप करोगे 75 माइनस 11 तो 75 माइनस 11 66 नहीं हो था 64 होता है, कितना होता है 64, ओके तो यह 64, तो यह आपे भी 64 तो यह आपे भी 64 माइनस 13 करोगे आप तो 64 माइनस 13, तो यह आपे 51 हो जाएगा, फिर यह आपे 51 माइनस अगर आप 15 करोगे तो यह आपे 36 हो जाएगा और यह 36 माइनस 70 करोगे तो आपका answer हो जाएगा 1 9 आजाएगा कितना आजाएगा 1 19 अब 90 minus 19 तो यह answer आपका 0 तो यह 0 आ गया तो हमको क्या करना है देखो यह है 1 1 number, 2 number, 3 number, 4 number 5 number, 6 number, 7 number, 8 number 9 number और 10 number means 10 number का हमने subtraction किया क्या 10 बार हमने subtraction किया तब हमारा answer 0 आया तो यह जो है हमारा question 100, वो 100 किसका जो 100 है, वो किसका square root होगा, 10 का क्योंकि 10 बार हमने subtraction किया तब आया अब question number 4 उसमें एक करवा देता हूँ मै find the square root of the following number by prime factorization यह था subtraction, अब बात करते prime factorization तो prime factorization में क्या करेंगे देखो तो कोई भी equation ले ले लेता हूँ मै चलो पहला ही ले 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 लेता हूँ 7, 2, 9 तो 7, 2, 9 से हम 3 से नहीं काट सकते हैं तो 2 से नहीं काट सकते हैं 3 से काटेंगे 3, 2, 1, 4, 4, 3 तो 3 से 2, 4, 3 again 3 और 5, 5 और 9 हा तो अभी भी 3 से कटेगा तो 3, 8, 3, 1 अभी भी 3 से कटेगा तो 3 से कितना आएगा 2 और ये again 2 तो ये 7 आजाएगा ओके, फिर अभी भी 3 से तो अभी भी 3 से कितना आएगा अभी भी 3 से कितना आएगा 9 अभी भी 3 से काट सकते हो न तो 3 से अभी भी 3 और 3 से 1 तब पैर बनाओ तो यह 3-3 की pair बन रही है तो प्रता है primary factorization में जिसकी pair बन रही है उसको एक ही बा लिखेंगे तो यह pair में से 3 निकाला यह pair में से भी एक 3 निकाला यह pair में से भी एक 3 निकाला तो 3 into 3 into 3 तो 9 threes are 27 तो यह जो 7 to 9 है ना वो 27 का perfect square है वैसे ही आप इन सब में primary factorization से करो पैर बनाओ और पैर में से जो दो बारार है उसको एक बार लिखे multiplication कर दो तो वो आपका perfect square मिलेगा ओके